Welcome everyone, मैं हूं प्रतीक्षा। गाइस आज हम एक नई Web Series स्टार्ट करने वाले हैं जो कि बॉलीवुड Web Series है। 2020 के अंदर यानी कि लॉकडाउन के अंदर आई हुई हमारे सुख दुख के साथ ही Web Series की बात कर रही हूँ। यानी कि Web Series का जो चस्का लगा था, हालांकि सेक्रेड गेम और मिर्जापुर से लग चुका था, लेकिन Paatal Lok के बाद में जो Web Series का एक जो अलग ही ट्रेंड सेट हुआ था, उस चीज का क्रेडिट Paatal Lok को जाता है। हालांकि गाइस Paatal Lok को एक्सप्लेन करने के लिए मैं काफी ज्यादा लेट हूँ, लेकिन अब से गाइस मैं बॉलीवुड Web Series स्टार्ट करने वाली हूँ, जिसके अंदर फर्स्ट नंबर पे Paatal Lok है और उसके बाद में गाइस मिर्जापुर स्टार्ट होने वाली है। Paatal Lok का सिर्फ अभी तक एक सीजन ही आया है जिसके अंदर पूरी तरीके से इसे कवर कर ली गई है। तो गाइस इसका सेकंड सीजन आने की कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। आज के टाइम में Paatal Lok सभी लोगों ने देख ली होगी, लेकिन कैसा हो कि एक बार उसका वापस से फ्लैशबैक किया जाए ताकि हमारी पुरानी यादें ताजा हो जाए। तो चलिए फिर बिना प्रतीक्षा कराए आज हम सभी चित्रकूट में रहने वाले त्यागी की गलियों में चलते हैं। एपिसोड फर्स्ट की स्टार्टिंग में हमें हाथीराम चौधरी दिखाए जाते हैं जो कि अपने जूनियर अंसारी के साथ में थे और साथ में बाकी पुलिस वाले लोग भी थे। हाथीराम अंसारी को बताते हैं कि Paatal Lok आखिर होता क्या है। वो दिल्ली के तीन जगहों के बारे में बात करते हैं कि कैसे वो हाई फाई जगह जो कि स्वर्ग लोक जैसा है, जहाँ पे सारे फर्स्ट लेवल वाले लोग रहा करते हैं, जहाँ पे कोई क्राइम नहीं होता है, बड़े अमीर लोग रहते हैं, एक तरीके से देवताओं की दुनिया। उसके बाद में आता है धरती लोक, यानी कि दिल्ली का वो एरिया जहाँ पे नॉर्मल इंसान रहते हैं, ना तो वो अमीर है लेकिन वो गरीब भी नहीं है, उनकी लाइफ भी नॉर्मल तरीके से चलती रहती है, कभी अच्छी होती है तो कभी क्राइम भी होते हैं। और उसके बाद आता है तीसरा लोक यानी कि Paatal Lok, जहाँ पे दिल्ली के सारे कीड़े आते हैं। इसका मतलब वहाँ का क्राइम रेट सबसे ज्यादा है, सारे क्रिमिनल्स इसी Paatal Lok के अंदर भरे हैं। जैसे कि एक एरिया जमुना पार्क, जहाँ पे हाथी राम जी की ड्यूटी लगी हुई थी। अंसारी ने नया नया ज्वाइन किया ही था और वो अभी आईएएस की तैयारी भी कर रहा था, जिसे इस आउटर जमुना पार्क के बारे में ज्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं थी, लेकिन हाथी राम जी को तो काफी साल हो गए थे। पेट्रोलिंग करते टाइम इनके पास एक इन्फॉर्मेशन आती है कि रात में किसी का झगड़ा चल रहा है और आसपास अगर कोई पुलिस वाले हैं तो जाके चेक करें। हाथीराम अपनी पूरी टीम के साथ उसी चौल वाली जगह पे जाता है जहाँ पे एक हस्बैंड वाइफ के बीच में गजब का झगड़ा चल रहा था। पुलिस वाले बेचारे बीच में आके उनको छुड़वाते हैं, लेकिन वहाँ का माहौल तब बदल जाता है जब वो औरत उल्टा पुलिस वालों को गालियां देने लगती है कि तूने मेरे आदमी पे हाथ कैसे उठाया। अब अगर बेचारा पुलिस वाला उनको नहीं बचाता तो भी वो औरत गाली देती कि मेरा पति मुझे मारा था तब भी तुमने कुछ नहीं किया, और अब जब पुलिस वाले आके उन्हें अलग अलग करते हैं तब भी वो औरत उन्हीं पुलिस वालों को गालियां दे रही थी। जिसके बाद सीन एक होटल के अंदर शिफ्ट होता है। वहाँ का वेटर एक रूम के अंदर खाना लेके आया था, लेकिन रूम से बाहर निकला लड़का उसे खाने के लिए मना कर देता है और सारा खाना वापस भिजवा देता है। अंदर एक लड़का और बैठा था जो कि काफी ज्यादा फ्रस्ट्रेट दिखाई दे रहा था। इसी के साथ एक और रूम दिखाया जाता है जिसके अंदर एक लड़का जो कि एक वुडन का बहुत ही प्यारा सा डक बनाता है और वहाँ पे खड़ी हुई लड़की को देता है। उसी समय चारों इकट्ठा होते हैं और वहाँ से निकल जाते हैं। बिलिंग के टाइम पे उसी लड़के की वेटर से थोड़ी बहस हो जाती है, लेकिन दूसरा लड़का जो सबसे ज्यादा फ्रस्ट्रेटेड था वो वेटर को पैसे देके वहाँ से गाड़ी लेके निकल जाता है। ये चारों आगे बढ़ ही रहे थे और तभी हमें पता चलता है कि पैरेलल यहाँ पे पुलिस ऑफिसर्स की एक और गाड़ी है जो कि उनका पीछा कर रही है। इसी के साथ में ये चारों फुल स्पीड से गाड़ी भगाने लगते हैं। हमें पता चलता है कि पुलिस ऑफिसर को पता चल गया था कि ये लोग कुछ तो गड़बड़ करने वाले हैं और इसी के कारण यहाँ पे गोलियां स्टार्ट हो जाती है। कुछ ही दूर के अंदर ये सारे के सारे लोग ब्रिज तक पहुंच जाते हैं, जहाँ पे कई सारी गाड़ियों की एक साथ में टक्कर हो जाती है। इस समय गलती से एक गाड़ी यहाँ पे मीडिया की भी आ जाती है, जो कि इस पूरे सीन को कवर करने लगती है। पुलिस वाले निकलते हैं, इन चारों की गाड़ी को रोकते हैं और उसके बाद में एक लड़का भाग के सीधा गाड़ी के ऊपर चढ़ जाता है, अपनी पॉकेट से फोन निकालता है और सीधा पानी के अंदर फेंक देता है। लेकिन तब तक ये चारों अरेस्ट हो चुके थे। ये एरिया आउटर जमुना पार्क का था, यानी कि यहाँ पे थाना हाथीराम चौधरी का लगता है, लेकिन यहाँ पे दिल्ली पुलिस वाले पहुंचे हुए थे। चार्ज अब जमुना आउटर पार्क को दिया जाता है और कहा जाता है कि इनके ऊपर केस फाइल करो और सबको अरेस्ट करो। तब हाथीराम चौधरी पूछता है कि ठीक है, हम इन्हें अरेस्ट कर लेंगे, लेकिन आखिर हुआ क्या था और इनके ऊपर चार्ज क्या लगाना है। तब दिल्ली पुलिस का ये हेड ऑफिसर बोलता है कि इनके ऊपर मर्डर का चार्ज लगाना है। इन चारों को ही अब थाने के अंदर लेके आ गए थे, जिसके बाद तीनों लड़कों को एक जगह रखा जाता है और उनसे नाम पूछा जाता है। कोई भी लड़का अपना नाम नहीं बताता है, जिसके बाद में पुलिस वाले जोर जबरदस्ती करना शुरू कर देते हैं। उसी का शोर सुन के अंसारी अंदर आ जाता है और बाकी के ऑफिसर्स को डांटता है कि बाहर पूरी मीडिया खड़ी है, इतने लोग खड़े हैं, ऊपर से तुम इन्हें चिल्ला क्यों रहे हो। तो ऑफिसर्स बताते हैं कि ये अपने नाम भी नहीं बता रहे। अंसारी इसमें से एक लड़के को खड़ा करता है और उसे पूरी तरीके से चेक करता है, जिसके अंदर उसे एक वॉलेट मिलता है और वॉलेट के अंदर नाम लिखा था उस लड़के का तोप सिंह। अंसारी का कहना था कि चेकिंग करने का भी एक तरीका होता है। इसी के साथ हम उस लड़की को देखते हैं जहाँ पे लेडी पुलिस वाली उस लड़की की पूरी चेकिंग करती है, उसके पूरे कपड़े उतरवाने के लिए उसे कहती है, लेकिन ये लड़की बार बार में रोती रहती है और चिल्लाती रहती है कि मैंने कुछ भी नहीं किया है, मैंने बस उन लोगों से लिफ्ट मांगी थी। लेकिन इस लेडी पुलिस ऑफिसर को अपनी बातों से बिल्कुल फुर्सत नहीं मिलती और न ही वो उस लड़की से ढंग से पूछताछ करती है। हालांकि यहाँ पे गालियों की कोई कमी नहीं थी, लेकिन इस लेडी की रियल एक्टिंग की भी गाइस दाद देनी पड़ेगी। अब यहाँ पे डीएसपी, एसएचओ सारे के सारे पुलिस ऑफिसर्स खड़े थे। अब इस थाने के एसएचओ से पूछा जाता है कि ये केस कौन हैंडल करेगा। एसएचओ किसी ऑफिसर का नाम लेते हैं, लेकिन दिल्ली पुलिस से आए हुए डीएसपी बताते हैं कि ये केस काफी ज्यादा हाई प्रायोरिटी का है, इसे जल्द से जल्द किसी और ऑफिसर को दो। उस समय हाथीराम चौधरी आया हुआ था, तो ये डीएसपी बताता है कि हाथीराम को तुम केस क्यों नहीं देते हो। तो एसएचओ बताता है कि नहीं सर, केस हाई प्रायोरिटी का है और ऊपर से इसे कुछ भी नहीं आता है, इसे केस नहीं देंगे। लेकिन डीएसपी ये बात नहीं मानता है और अपने असिस्टेंट को कह के हाथीराम चौधरी को सारे ब्रीफ देने के लिए कहता है। अब यहाँ पे असिस्टेंट हाथीराम चौधरी को सारी ब्रीफ देने लगता है कि इन चारों लोगों को आखिर पकड़ा कैसे गया था। हाथीराम का पूछना था कि आप लोगों को किसने बताया कि आज कुछ होने वाला है। तभी असिस्टेंट बताता है कि जरूर इन्हीं चारों में से किसी ने बोला होगा, या तो फिर ये जिस जगह पे रुके हुए होंगे उस होटल के आदमी ने कुछ सुन लिया होगा और हम लोगों को टिप मिली थी कि आज ये लोग मर्डर करने वाले हैं। तो उसी समय चौधरी कहता है कि अगर ये लोग मर्डर करने वाले थे तो आपको सबसे पहले इन्फॉर्मेशन तो जमुना पार के क्वार्टर के अंदर देनी चाहिए थी, आप लोग डायरेक्ट कैसे आ गए। तो ये असिस्टेंट हाथीराम को बोलता है कि तुम हमसे क्या ज्यादा स्मार्ट बन रहे हो, अगर हमें कोई इन्फॉर्मेशन मिली तो क्या हम आएंगे नहीं। और ये इसी समय डीएसपी को भी बुला लेता है कि देखो आखिर ये हाथीराम क्या कह रहा है। तो डीएसपी बताता है कि बिल्कुल ठीक ही तो कह रहा है। डीएसपी आके बताते हैं कि हम लोगों को जैसे टिप मिली थी उसी समय हम सारा काम छोड़ के सबसे पहले उन्हें पकड़ने के लिए निकल गए और बाय चांस ये हमें रास्ते के अंदर ही मिल गए, तो उस समय हम थाने को इन्फॉर्म करते या फिर इन्हें पहले पकड़ते। जिसके बाद हाथीराम कहता है कि आखिर मर्डर किसका होने वाला था। तो सब लोग मिलकर कहते हैं कि थोड़ी बहुत इन्वेस्टिगेशन अब तुम्हें भी करनी पड़ेगी। जिसके बाद सीन यहाँ पे एक जर्नलिस्ट के ऊपर शिफ्ट हो जाता है। इस जर्नलिस्ट का नाम था संजीव मेहरा, जो कि काफी सालों से एक न्यूज चैनल के अंदर एंकर था और काफी कंट्रोवर्शियल एंकर था, लेकिन कुछ पॉलिटिक्स इस तरह की बढ़ गई थी कि संजीव मेहरा को रिजाइन देने के लिए फोर्स किया जा रहा था, जिसके ऊपर संजीव मेहरा का कहना था कि मैंने आखिर चार साल से इस कंपनी को कितना कुछ दिया है और उसके बाद आज आखिर बिना कुछ बोले मुझसे रिजाइन कैसे मांगा जा रहा है। इसी समय न्यूज चैनल के अंदर जो न्यूज चल रही थी उसमें पता चलता है चार लोगों को मर्डर की प्लानिंग के चक्कर में पकड़ा गया है और ये चारों ही बहुत बड़े क्रिमिनल है। इसी के साथ में जो बहुत ही कॉन्ट्रोवर्शियल नाम निकल के आ रहा है वो एक जर्नलिस्ट का है। वो जर्नलिस्ट और कोई नहीं बल्कि खुद संजीव मेहरा था। संजीव मेहरा को ये न्यूज दिखाई जाती है और उसके बाद में तो मानो उस न्यूज चैनल में खड़े हर एक इंसान के होश उड़ जाते हैं। जो एक सीनियर एम्प्लॉय संजीव मेहरा से रेजिग्नेशन देने के बारे में बात कर रहा था वो खुद ही चुप हो जाता है। इसी के साथ में अब हाथीराम चौधरी खुद आता है उन चारों से पूछताछ करने के लिए कि आखिर ये लोग किसका मर्डर करना चाहते थे, इनका नाम क्या है और कहाँ से आए हैं। लेकिन इनमें से कोई भी अपना मुंह खोलने के लिए तैयार नहीं था। अब तक एक लड़के का नाम पता चल गया था जिसका नाम कबीर था, वहीं पे दूसरे लड़के का नाम जो कि तोप सिंह था, लेकिन अभी भी इस तीसरे वाले का नाम नहीं पता चला था। हाथीराम उसका मुंह पकड़ता है और कहता है कि देख तुझे नाम तो बताना पड़ेगा, कुछ ही देर में टॉर्चर होने के बाद तू अपने आप ही मुंह खोल देगा, इससे अच्छा तो पहले ही नाम बता दे। हाथीराम जब तोप सिंह के पास आता है तो तोप सिंह बोलता है कि न्यूज चैनल वाले तो कुछ भी दिखाते हैं साहब, हमने तो कुछ भी नहीं किया है। हाथीराम मिला के उसको एक चांटा देता है और बोलता है कि तुझे दिखाई नहीं देता कि तूने हमारे सामने फोन फेंका था और उस फोन के अंदर आखिर है क्या। तो तोप सिंह कुछ भी नहीं बोलता। जिसके बाद में उन लोगों की गाड़ी से मिली चीजें और इनके पास से जो भी एविडेंस मिले थे इन सबको अंसारी हाथीराम को दिखाता है और बताता है कि इनके पास जो गाड़ी मिली है वो भी चोरी की है। हाथीराम तोप सिंह की आईडी दिखाता है अंसारी को और बोलता है कि सबसे पहले तो इसका क्रिमिनल शीट निकाल। इसी के साथ में सीन वापस से संजीव मेहरा के ऊपर शिफ्ट हो जाता है क्योंकि अब ये न्यूज चैनल वाले संजीव मेहरा को ऑन एयर करने वाले थे, लेकिन संजीव मेहरा इतना ज्यादा डिस्टर्ब था कि वो इस समय ऑन एयर नहीं आना चाहता था। इसी समय उसका फ्रेंड आता है जो कि बोलता है कि संजीव ये एक बहुत बड़ी स्टोरी है और तुम्हें शायद ऑन एयर आ जाना चाहिए। तब संजीव कहता है कि कुछ देर पहले तुम लोग मुझे डिसीजन दे रहे थे कि मुझे इस ऑफिस से निकाले जाने वाला था, आज से पहले बोर्ड मेंबर्स के अंदर मैं भी था, तब तुम लोगों ने मुझे नहीं पूछा कि तुम लोग मुझे निकाल रहे हो, और आज जब इतनी बड़ी न्यूज मेरे ऊपर आ रही है तो तुम लोग मुझे ऑन एयर आने के लिए कह रहे हो, मैं इस न्यूज को नहीं टेक ओवर करूंगा। तभी वो लड़का अपने एक असिस्टेंट को बुलाता है और कहता है कि नौ बजे किसी और को ऑन एयर करो। संजीव काफी ज्यादा डिस्टर्ब था, इसी के कारण उसका फ्रेंड उसे खुद छोड़ने के लिए घर जाता है। लेकिन ये लोग जैसे ऑफिस से बाहर निकलते हैं तो काफी सारे मीडिया वाले इनके आगे पीछे घूम रहे थे। जैसे जैसे ये लोग आगे बढ़ने लगते हैं तो आपस में बात करने लगते हैं कि आखिर संजीव की मर्डर प्लानिंग किसने करी होगी। अब संजीव जो कि एक एंकर है और काफी सारे कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट भी देता है और कई लोगों के इंटरव्यू भी लेता है, तो उसके कई सारे दुश्मन हो सकते हैं। जैसे कि कुछ साल पहले उसने एक बहुत बड़े पॉलिटिक्स का सारा स्कैंडल ओपन किया था, शायद वो भी हो सकता है, या फिर कुछ महीनों पहले किसी के इलेक्शन आने वाले थे उसके भी खिलाफ संजीव ने बोला था। तो इन लोगों को कुछ समझ ही नहीं आता कि आखिर ऐसा किसने किया होगा। इसी के साथ सीन यहाँ पे हाथीराम और अंसारी के ऊपर शिफ्ट होता है। अंसारी को थोड़ा डाउट था कि जो दिल्ली पुलिस की टीम आई थी उन्होंने हाथीराम को पूरी इन्फॉर्मेशन नहीं दी, तो हाथीराम कहता है कि ये लोग हमें बिल्कुल पागल समझते हैं, इन्हें बस उतनी ही इन्फॉर्मेशन देनी थी जितना हमें पता होना चाहिए था, बाकी की इन्फॉर्मेशन इन्हें पता है लेकिन ये हमें नहीं दे रहे हैं। लेकिन हाथीराम कुछ भी करके इस केस को अपने हाथ से नहीं जाने देना चाहता था क्योंकि इतने सालों बाद में उसके पास में बहुत बड़ा केस आया था। जिसके बाद सीन यहाँ पे संजीव मेहरा की वाइफ के ऊपर शिफ्ट होता है। पता चलता है कि इन दोनों के बीच में कुछ ठीक नहीं चल रहा था और उसे काफी ज्यादा एंजाइटी होने लगती है। उसकी मदर का कॉल आता है और वो बताती है कि हाँ उसके और उसके हस्बैंड के बीच में सब कुछ ठीक हो रहा है। वो अपने घर के बाहर अपने डॉग को खाना खिलाने के लिए जैसे ही जाती है तभी वहाँ पे एक साथ में इतने सारे रिपोर्टर्स आ जाते हैं जो कि उससे पूछने लगते हैं कि आखिर संजीव मेहरा कहाँ पर है, उनके साथ में क्या हुआ था, उन्हें मारने की किसने कोशिश करी थी, जबकि इस लेडी को तो कुछ भी नहीं पता था कि आखिर उसके हस्बैंड के साथ में हो क्या रहा है। ये सारी चीजें संजीव बहुत दूर से देख रहा था और वो अपने फ्रेंड को कहता है कि मुझे यहीं पे उतार दो, मैं घर अपने आप चला जाऊंगा। कैसे तैसे ये लेडी अपने घर पे आती है और रोती रोती संजीव को कॉल करती है और कहती है कि आखिर तुम कहाँ पर हो, मुझे बहुत ज्यादा टेंशन हो रही है, ये सारे रिपोर्टर क्या कह रहे हैं, वो लोग तुम्हें मारना चाहते थे, आखिर वो लोग कौन थे, तुम ठीक तो हो ना, बस तुम घर वापस आ जाओ। संजीव कहता है कि प्लीज शांत हो जाओ, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। लेकिन असल के अंदर इन लोगों के बीच की प्रॉब्लम ये थी कि संजीव की वाइफ को एंग्जाइटी थी, तो वो संजीव को कहती है कि तुम वापस आ जाओ क्योंकि मेरी तबीयत खराब हो रही है और प्लीज आके मुझे संभालो। तो संजीव का कहना था कि यहाँ पे मेरे मरने की नौबत आ रही थी और अभी भी तुम्हें ये लग रही है कि तुम्हें एंग्जाइटी और मैं तुम्हें संभालने के लिए आऊँ। तो संजीव अपने घर जाता ही नहीं है, बल्कि वो किसी क्लब में चला जाता है, जहाँ पे हमें पता चलता है कि इसी न्यूज चैनल में काम करने वाली एक लड़की सारा संजीव मेहरा को देख लेती है और उसके पास में आती है उससे बातचीत करने के लिए। उसके बाद में ये दोनों बैठ के खूब सारी बातें करते हैं। जैसे संजीव बताता है कि आजकल का टाइम कितना बुरा हो चुका है, मतलब जर्नलिस्ट ठीक से सांस भी नहीं ले सकते, लोग उन्हें मारने के लिए कुछ भी कर सकते हैं, इवन पॉलिटिक्स इतनी बुरी हो चुकी है कि उसको उसी के ऑफिस से भी निकाला जा रहा है। इसी के साथ में ये लड़की सारा बताती है कि कैसे संजीव मेहरा उसका एक आइडल हुआ करता था, इसी के कारण उसने जर्नलिज्म ज्वाइन करी और उसके बाद में अपने सामने वो संजीव सर को देखती है और उन्हें एडमायर करती है, यानी कि इन दोनों के बीच में काफी अच्छी अच्छी बातें होने लगती है। इसी के साथ में हमें हाथीराम चौधरी दिखाया जाता है जो कि अब तक रात होने भी अपने घर लौट चुका था, लेकिन उनकी वाइफ सो चुकी थी। आवाज करने से अब उनकी वाइफ उठ जाती है, लेकिन हाथीराम जी कहते हैं कि अरे तुम क्यों उठी, लेकिन उनकी वाइफ बताती है कि इतना शोर करोगे तो ऑफकोर्स मैं उठ ही जाऊंगी। जिसके बाद में हाथीराम आज के हुए सारे इंसिडेंट के बारे में बताता है कि कैसे उसे एक बहुत बड़ा केस मिला है और कुछ भी करके उसे वो केस सॉल्व करना ही है। अगले दिन पता चलता है कि एसएचओ को हाथीराम ने बुलाया था इस बारे में डांटने के लिए कि आखिर संजीव मेहरा का नाम लीक कैसे हुआ। तो हाथीराम कहता है कि सर मैंने इस बारे में किसी को कुछ भी नहीं बताया, बल्कि मुझे तो खुद थोड़े टाइम पहले पता चला था कि सस्पेक्ट आखिर संजीव मेहरा है, उसे मारा जाना है, तो आखिर मैं कैसे बताऊंगा। हाथीराम चौधरी के पास में डीएसपी का कॉल आता है, यानी कि दिल्ली हेडक्वार्टर से, और उसे बताया जाता है कि तुम्हें जाके संजीव मेहरा से बात करना पड़ेगा, उसे स्टेटमेंट लेना पड़ेगा और पूछना है कि आखिर उसके साथ में ऐसा किसने किया होगा। इसी के साथ में उसे सिक्योरिटी प्रोवाइड करो और ये भी कहना है कि थाने में आके उसे साइन भी करने हैं। जो यहाँ का एसएचओ खड़ा था उसे पता चलता है कि हाथीराम को तो अब डायरेक्ट हेडक्वार्टर से कॉल आ रहे हैं, तो एसएचओ अपना मुंह फुला के वहां से चला जाता है। इसी के साथ में अब हाथीराम निकलता है संजीव मेहरा के घर के लिए, लेकिन अब तक खुद संजीव मेहरा रात से अपने घर पे नहीं आया था और कुछ ही देर के अंदर वो भी घर पे पहुंच जाता है। पहले तो उसकी वाइफ उसे हक करती है और बोलती है कि आखिर तुम कहाँ पर थे, मुझे बहुत टेंशन हो रही थी। लेकिन वो अपनी वाइफ को दूर करता है और पता चलता है कि घर के अंदर पुलिस ऑफिसर्स आए हुए हैं। हाथीराम उनसे हाथ मिलाता है, बातचीत करता है कि सर हम तो आपके बहुत बड़े फैन हैं, लेकिन आखिर कुछ तो गड़बड़ चल रहा है। उसके बाद में संजीव मेहरा बैठता है और हाथीराम उसे पूछने की कोशिश करता है कि आपको आखिर किस पे शक है, क्या आपका कुछ दिनों पहले कोई लफड़ा हुआ था, कोई झगड़ा हुआ था, किसी से पैसे उधार लिए थे या फिर किसी को कोई स्टेटमेंट दिया था, क्या हुआ था आखिर। तो संजीव मेहरा कहता है कि आखिर ये तो हमारा रोज का काम है, हम रोज किसी ना किसी के लिए स्टेटमेंट देते हैं, तो आखिर मुझे कौन मारेगा ये मुझे कैसे पता चलेगा।
आज नहीं, मैं तो कितने सालों से जर्नलिज्म कर रहा हूँ। तब हाथीराम कहता है कि सर अब आपको थोड़ा ध्यान से रहना पड़ेगा। सर हमारी तरफ से आपको दो पुलिस ऑफिसर भेजे जा रहे हैं जो कि चौबीस घंटे आपके साथ में रहेंगे और अभी कुछ दिनों तक आपको सावधानी रखनी चाहिए। तब संजीव मेहरा पूछता है कि पता चला कि आखिर वो लोग कौन थे और मुझे क्यों मारना चाहते थे? तो हाथीराम बताता है कि सर इन्वेस्टिगेशन चल रही है और जैसे ही पता चलेगा आपको बता दिया जाएगा। तब हाथीराम उनके पास आके बैठता है और कहता है कि सर मुझे एक चीज और पूछनी है, हालांकि ये नहीं पूछना चाहिए लेकिन मैं पूछ रहा हूँ कि सर आपका कोई इलीगल अफेयर तो नहीं चल रहा है? संजीव मेहरा उसे बहुत गुस्से से देखता है। तब हाथीराम कहता है कि सर ये बस फॉर्मेलिटीज है और हमें पूरी करनी है, अगर आपका ऐसा कोई अफेयर है जो कि बाहर आना चाहता हो या फिर आपको ब्लैकमेल करना चाहता हो तो भी आप हमें बता सकते हैं। तब संजीव मेहरा कहता है कि नहीं, ऐसा मेरे साथ में कुछ भी नहीं है। इसी के साथ में हाथीराम अब वापस से पुलिस थाने आ जाता है, जहाँ पे अब उन चारों को कोर्ट में लेके आया जाता है, जहाँ पे उन्हें चौदह दिन के रिमांड के लिए पेश किया जाता है। लेकिन अब तक तीन लोगों के नाम पता चल चुके थे और चौथे का नाम पता नहीं चला था। जब जज खुद पूछता है कि आखिर इसका नाम क्या है तो वो लड़का अपना नाम विशाल त्यागी बताता है, जो कि अब तक पुलिस ऑफिसर नहीं उगलवा पाए थे, लेकिन कोर्ट में जाते ही वो जज के सामने बता देता है। इसी के साथ में अंसारी उस चोरी हुई हुई गाड़ी के बारे में इन्फॉर्मेशन निकाल रहा था। रात हो गई थी और हाथीराम अपने घर पे लौटता है, जहाँ पे वो अपने बेटे के जब कमरे के अंदर जाता है तो उसे वहाँ पे एक रिपोर्ट कार्ड मिलता है जिसके अंदर काफी कम मार्क्स आ रखे थे। वो बाहर आता है और अपने बेटे को बुलाता है और उसके बाद में उसे बहुत बुरी तरीके से डांटता है कि तेरे इतने कम नंबर आए, तूने इस चीज को इन्फॉर्म करना भी जरूरी नहीं समझा और उसके ऊपर से सबसे गलत बात यह है कि तूने अपने घर वालों के झूठे सिग्नेचर किए और ये बात भी हमें नहीं बताया। हाथीराम अपने बेटे और अपनी वाइफ दोनों के ऊपर चिल्लाता है कि तू भी आखिर घर के अंदर रहती है, तुझे पता नहीं चलता कि तेरे बेटे के इतने कम मार्क्स आए हैं। इसी समय अंसारी के पास में उन चारों के नाम की क्रिमिनल हिस्ट्री शीट निकलने लगती है। वो तोप सिंह की हिस्ट्री शीट पढ़ ही रहा था और तभी आखिरी पेज निकलता है विशाल त्यागी का, जिसे पढ़ के उसके होश उड़ जाते हैं। इसी समय वो हाथीराम चौधरी को कॉल करता है और कहता है कि सर आप प्लीज अभी के अभी आइए। हाथीराम रात के अंदर ही पुलिस स्टेशन पहुंचता है। तब वो अंसारी से पूछता है कि भाई ऐसा भी क्या हो गया कि तूने मुझे रात में बुलाया। तब अंसारी बताना शुरू करता है कि ये विशाल त्यागी और कोई नहीं बल्कि हथौड़ा त्यागी है, जो कि यूपी चित्रकूट के अंदर सबसे बड़ा क्रिमिनल है। अब तक भी पुलिस ऑफिसर्स इसे नहीं पकड़ सके हैं, आज तक इसे जेल नहीं हुई है। इसके ऊपर इंडिया के सारे केस लगे हुए हैं, चोरी चकारी, रेप, धमकी देना, लोगों को मारना, ऊपर से मर्डर। अब तक इसके ऊपर 45 मर्डर केस लग चुके हैं। यानी कि इतना बड़ा क्रिमिनल आखिरकार जेल में आ चुका है और वो भी आउटर जमुना पार हाथीराम चौधरी के थाने में। इसी सस्पेंस के साथ गाइस फर्स्ट एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों के साथ में अगले एपिसोड में। तब तक के लिए टाटा।